अब आए इसका कंप्लीट सोल्यूशन देखते हैं। और ये वर्किंग जो है थोड़ी सी डिफरेंट की है मैंने, ताकि आपको ये भी आइडिया समझ में आए कि वर्किंग अगर आप ये लेजर के थ्रू करें तो that become much easier, लेकिन वो बहुत लेंथी हो जाता है। आप देखिएगा कि कितनी स्लाइडें हमें बनानी पड़ी है अगर इस वर्किंग को हम लेजर में लेके आते हैं। Cost of control account means कि हमने गुडविल को कैलकुलेट करना है कि अब if there is any goodwill और not. Secondly इसी को पहले देखें कॉस्ट ऑफ कंट्रोल को कि आपके इन्वेस्टमेंट जो सुपर में है वो 141 एक्सप्लेन की हुई है। उसके बाद उसका कैपिटल, उसका प्री एक्विजिशन प्रॉफिट और वो जो रिवैल्यूएशन रिजर्व और शेयर प्रीमियम, वो सारी आपने अपने अपना हिस्सा 60% लेना है। उसके कैपिटल का भी 60%, उसके प्री एक्विजिशन का भी 60% और जो रिवैल्यूएशन है उसका भी 60% और जो शेयर प्रीमियम है उसका भी 60%। तो बैलेंस जब आप करते हैं तो आपकी गुडविल बनती है 3 मिलियन की। दूसरी साइड पर अगर आप आए इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट, तो उसमें उसने बताया था कि 95 है और इसमें इसका जो पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट है 290 तो टोटल है, इसमें 130 जो है प्री है तो 160 पोस्ट है। आपने अपना हिस्सा 25% लेना है तो 135। तो स्ट्रेट अवे गुडविल की फिगर और इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट की फिगर कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में चली जाएगी। रिवैल्यूएशन में देखें, दो जगह पर रिवैल्यूएशन है, एक प्रॉपर्टी प्लांट में भी और इसमें प्रॉपर्टी प्लांट में देखें कि इन्वेंट्री की जो है वो रिवर्सल है, इन्वेंट्री में इंक्रीज़ नहीं है, इन्वेंट्री में डिक्रीज़ है। तो डेबिट में इन्वेंट्री और क्रेडिट में, यानी इन्वेंट्री को हमने कम किया है और मशीनरी को हमने बढ़ाया है। और इसमें भी हमने क्या किया है कि जो टोटल बनता है इसका, उसका बैलेंस 30 बनता है, उसमें से 30 जो है वो आप लेंगे अपना पोर्शन और बाकी जो है वो माइनॉरिटी का एनसीआई का पोर्शन होगा। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में देखें, आपने पावर और सुपर के आपने एडवांस के नहीं लेने, क्योंकि एडवांस जो आपके एसोसिएट है, सब्सिडरी नहीं है। सब्सिडी सबकी आएगी, सब सब्सिडी की भी आएगी, लेकिन एसोसिएट की नहीं आएगी। अब इसमें देखें डेबिट में एसेट्स हैं तो वो जो डेप्रिसिएशन एडिशनल पड़ी आपको वो इधर साइड पर आ गई, और उसके बाद जो रीवैल्यूएशन आपने 50 का किया है वो इधर आ गया, ठीक है। तो ये अब बैलेंस जो है इसमें जो आपका बैलेंस शीट में जाएगा वो 635 आएगा, क्योंकि ऑलरेडी आपने एडजस्टमेंट कर दी है इसमें अप्रेजल की भी और डेप्रिसिएशन की भी। नॉन कंट्रोल इंटरेस्ट में देखें, अगेन सुपर क्या आपने अपना शेयर 40% जो एनसीआई का है वो लेना है, प्रॉफिट का भी। अच्छा, इसमें प्री और पोस्ट का कॉन्सेप्ट नहीं है, जो रिटेन प्रॉफिट है बैलेंस शीट में उसका स्ट्रेट अवे आप ले लें, that is 185 का 40% स्टेट ले लिया। इसी तरह रिवैल्यूएशन का 30% ले लिया आपने, और शेयर प्रीमियम का भी आपने 40% ले लिया। तो आपने एनसी का पोर्शन लेना which is 40%। Retain profit में जाए, जो बैलेंस है वो आपका बैलेंस शीट में अगेन जाएगा। और रिटेन अर्निंग में देखें तीनों की आई है, लेकिन इसमें डेप्रिसिएशन जो है, अच्छा देखिए ये फोर्टी आपने अपना शेयर लिया है, हंड्रेड परसेंट नहीं ले लिया, आपने अपना शेयर लिया है। डेप्रिसिएशन की एडजस्टमेंट, प्री एक्विजिशन की एडजस्टमेंट और अनअप्रोप्रिएटेड प्रॉफिट, अनरियलाइज प्रॉफिट की एडजस्टमेंट के बाद आपका जो बैलेंस बचता है वो है सेवन हंड्रेड। तो ये जो वर्किंग है इसको आप किसी तरीके से भी प्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जर्नल एंट्री के थ्रू करें, जर्नल एंट्री बनाएं और फिर उसकी पोस्टिंग लेजर में करें तो उससे ज़रा आसान है, लेकिन काम बढ़ जाता है थोड़ा सा, लेकिन ये करना पड़ता है। उसके बाद इन्वेंट्री की फिगर को देखें, दोनों की पावर और सुपर की, और उसमें जो डिक्रीज़ आई है ट्वेंटी की, तो अनअप्रोप्रिएटेड प्रॉफिट टू और बैलेंस जो है आपका टू वन टू, ये आपकी बैलेंस शीट में चला जाएगा। अब इसका देखें बैलेंस शीट बना कर देखते हैं, सिंपल है बिल्कुल। देखें नॉन करंट एसेट्स वहीं से फिगर उठाई है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट से, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट वो वर्किंग की हुई है, तो टोटल एसेट्स ये और उसमें गुडविल आपकी तीन की आ गई। उसके बाद इन्वेंट्री में जो एडजस्टमेंट अगेन लेजर से हमने ली है, ट्रेड रिसीवेबल में कोई चेंज नहीं है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में कोई चेंज नहीं, और अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ कि सिर्फ दोनों का ऐड करना है, यानी सुपर का और पावर का। लाइबिलिटी साइड पर आएँ, शेयर कैपिटल सिर्फ अपना जो पावर है उसका, और शेयर प्रीमियम भी उसी का, और रिटेन अर्निंग की फिगर की कैलकुलेशन आपको लेजर में दिखाई, और नॉन कंट्रोलिंग की फिगर भी आपके सामने है। तो ये आपका, और उसके बाद करंट ट्रेड पेबल्स में कोई चेंज नहीं, तो दोनों का आपने ऐड ऑन किया है, किसका, सुपर का और पावर का।